मेरे प्रियात्मन, सहज योग में आज रज्जब साहब का एक पद लेने जा रहे हैं। रज्जब साहब का जन्म पंद्रह सौ सड़सठ ईस्वी में हुआ और सोलह सौ तिरानवे ईस्वी की लंबी आयु तक वे भारत की धरती पर विचरण करते रहे। रज्जब साहब कहते हैं, म्हारो मंदिर सूनो राम बिन। मेरे हृदय का मंदिर सूना है। कैसे भरेगा? राम से भरेगा, नाम से भरेगा, ओंकार से भरेगा। याद रखना, परमात्मा असली भराव है। तुम धन से भरना चाहो जीवन को, रिक्तता रह जाती है। तुम पद से भरना चाहो जीवन को, रिक्तता फिर भी रह जाती है। तुम शक्ति से भरना चाहो, पांडित्य से भरना चाहो, विद्वत्ता से भरना चाहो, कितना भी भरो, जीवन में तुम्हें रिक्तता का बोध होता रहता है जब तक परमात्मा से भराव ना हो जाए। परमात्मा असली भराव है। ठीक कहते हैं रज्जब साहब, म्हारो मंदिर सूनो राम बिन। राम के बिना मेरा हृदय का मंदिर सूना है। जिसको सुंदर दास जी कहते हैं, सुंदर देखिया शोध के सब काहू के ज्ञान। मैंने सब ज्ञान देख लिया, वेद देख लिया, वेदांत देख लिया, उपनिषद देख लिया, तंत्रों का ज्ञान देख लिया, लेकिन कोई मन माने नहीं बिना निरंजन ध्यान। लेकिन मन राजी नहीं हुआ। जब तक निरंजन न मिल जाए, जब तक ओंकार न मिल जाए, तब तक मन नहीं राजी होता। कहते हैं रज्जब साहब, बिरहीन नींद न आवे रे। एक विरह पैदा हो जाए राम के लिए, एक प्रेम पैदा हो जाए राम के लिए, तब राम की ओर तुम्हारी गति होती है। जैसे बिरहनी होती है, संसार की जो बिरहनी होती है, लौकिक प्रेम की बिरहनी, वो तो सो नहीं पाती, और जिसे परमात्मा की विरह लगी हो वो कैसे सो पाएगा। नीरज कहते हैं, आज की रात बड़ी शोख बड़ी नटखट है, आज तो तेरे बिना नींद नहीं आएगी, आज तो तेरे ही आने का यहाँ मौसम है, आज तबीयत न ख्यालों से बहल पाएगी। जब साधारण प्रेमी ऐसा गीत गाता है, जब साधारण प्रेमिका ऐसा महसूस कर सकती है, तो जो राम के विरह में जी रहा है उसके विरह की तीव्रता को वही महसूस कर सकता है जो राम के विरह में कभी पड़ा हो। कहते हैं रज्जब साहब, पर उपगारी नर मिले कोई गोविंद आन मिलावे रे। कोई परोपकारी नर मिल जाए, जिसको गौतम बुद्ध कहते हैं कल्याण मित्र। गुरु कल्याण मित्र होता है, संत कल्याण मित्र होता है, वो सदा तुम्हारा कल्याण चाहता है, सदा तुम्हारा कल्याण करता है। कहते हैं रज्जब साहब कि कोई ऐसा परोपकारी, कोई ऐसा कल्याण मित्र मिल जाए, और कल्याण मित्र कौन होगा, वो परोपकारी नर कौन होगा?
कोई गोविंद आन मिलावे रे, जो मुझे गोविंद से मेरा नाता जोड़ दे, गोविंद का रहस्य जो बता दे, जो नाम का भेद मुझे बता दे और नाम से मुझे जोड़ दे, जिसके लिए गुरु अर्जुन देव जी कहते हैं, कोई जन हरि से देवे जोर, कोई नर, कोई संत, कोई हरि का जन मुझे हरि से जोड़ दे तो क्या करूँगा? चरण गहूँ, उसके चरण पकड़ लूँगा। फिर भी संतोष नहीं होता, और क्या करूँगा? बकाऊं शुभ रसना, और फिर क्या करूँगा कि अपने जिह्वा से उसकी स्तुति के गीत गाऊंगा। चरण गहूं बकाऊं शुभ रसना, दीजो प्राण अकोर, और क्या करूंगा? अपना सारा प्राण जमा करके जैसे उसके चरणों पर चढ़ा दूंगा। रज्जब साहब कहते हैं, चेती बिरहिन चिंत न भाजे। जो बिरहिनी है, परमात्मा के विरह में जो जी रहा है, उसको परमात्मा की चिंता सता रही है और परमात्मा की विरह के कारण उसको भोजन नहीं किया जा रहा है। चिंत न भाजे, चिंता के कारण भोजन करना मुश्किल हो पा रहा है, भोजन करना भूल भूल जा रही है, भोजन करने में कोई रुचि नहीं रह जा रही है उसकी। अविनाशी नहीं पावे रे, जब तक वो अविनाशी गोविंद न मिल जाए तब तक संसार के किसी काम में मन नहीं लगता। कहते हैं रज्जब साहब, यह वियोग जागए निशिबासर बिरहा बहुत सतावे रे। यह जो वियोग है परमात्मा का, ये रात दिन विरह की पीड़ा में विरहनी रह रही है और बिरहा बहुत सतावे रे। ये बहुत दुख दे रही है, बहुत पीड़ा दे रही है, पीड़ा दे रही है ऐसा कहो, दुख दे रही है ऐसा नहीं, क्योंकि इस पीड़ा में आनंद है। ये पीड़ा ऐसी है कि पीड़ा में आनंद जिसे हो आए मेरी मधुशाला। ये परमात्मा के विरह की जो पीड़ा है ये आनंददायी है, इसको वही समझ सकता है जो परमात्मा की विरह में पड़ा हो। इसलिए संत बड़ी मौज में रहता है और विरह में भी रहता है, क्योंकि यह विरह ही उसकी मौज का कारण है। बाहर प्रसन्न रहता है और फिर भीतर कहीं क्रंदन भी चलता रहता है और उस क्रंदन में भी आनंद है। सुनो, कबीर साहब कहते हैं, हंस हंस कंत न पाइया, जिन पाया तिन रोए। हंस हंस करके तुम कंत को नहीं पा सकते हो। हंस हंस के गति हो सकती है अंदर की ओर, लेकिन गोविंद नहीं मिलता। हंस हंस कंत न पाया, जिन पाया तिन रोए, हांसी खेले पिय मिले तो कौन दुहागिन होए। अगर हंसते खेलते रहने से परमात्मा मिल जाता है, केवल हंसने खेलने से परमात्मा मिल जाता है, तो सब सुहागिन बनना चाहेंगे, दुहागिन बनना कौन चाहेगा। अब ये बड़े रहस्य की बात यहाँ पर आ गई। एक तरफ संत कहते हैं प्रसन्न रहो, हंसो खेलो। गुरु गोरखनाथ कहते हैं हंसबा खेलिबा करवा ध्यान, हंसो खेलो और ध्यान करो। और फिर दूसरी तरफ कबीर साहब कह रहे हैं हंस हंस कंत न पाइया, जिन पाया तिन रोए, हंसी खेले पिय मिले तो कौन दुहागिन होए।
रहस्य यह है कि तुम्हें यात्रा शुरू करनी पड़ती है प्रसन्नता से, हंसने खेलने से। इसलिए ये नहीं कहते कि हंसिबा खेलिबा करिबा समाधि, ऐसा नहीं कहते। हंसिबा खेलिबा करिबा ध्यानम। ध्यान के लिए, निराकार में जाने के लिए तुम्हें विचार से मुक्त होना होता है, मन से मुक्त होना पड़ता है। और मन से मुक्त होने के लिए हंसी, हास्य बड़ा सुंदर उपाय है। ज्यों ही तुम प्रसन्न होते हो विचार से मुक्त हो जाते हो, ज्यों ही तुम प्रसन्न होते हो साकार से मुक्त हो जाते हो और निराकार में तुम्हारा प्रवेश हो जाता है। भूल कहाँ हो जाती है? अब तुम सोचते हो कि ध्यान अंतिम है, तुम सोचते हो कि निराकार अंतिम है, नहीं, उससे आगे जाना पड़ेगा। अब यहाँ से प्रेम काम करेगा, यहाँ से ध्यान काम नहीं करेगा, यहाँ से विरह काम करेगी, यहाँ पर क्रंदन काम करेगा, यहाँ से रुदन काम करेगा। हास्य तुम्हें विचार से तोड़ता है, मन से तोड़ता है, ध्यान में ले जाता है। प्रसन्नता तुम्हें मन से तोड़ देती है, लेकिन क्रंदन, रुदन, भक्ति तुम्हें परमात्मा से जोड़ती है। तो तोड़ना होगा अपने आप को मन से और जोड़ना होगा परमात्मा से। तोड़ना हो तो हंसी खुशी, तोड़ना हो तो प्रसन्नता, और परमात्मा से जुड़ना हो तो रुदन चाहिए, भाव चाहिए, विरह चाहिए, प्रेम चाहिए, फीलिंग चाहिए। कहते हैं रज्जब साहब, विरह वियोग विरहिनी विधि। यह विरहिन जो है, यह विरह के वियोग के बाण से बिंध सी गई है, जैसे छलनी हो गया है उसका शरीर। घर बन कछु न सुहावे रे। अब कहीं अच्छा नहीं लगता, घर में भी अच्छा नहीं लगता। प्रीतम की विरह की याद, प्रीतम के विरह की आग सदा जलती रह रही है। और बाहर भी कहीं चले जाओ, जंगल में चले जाओ, जिसको विरह की आग लग, लग गई है, न उसको घर अच्छा लगता है, न वन अच्छा लगता है। जिसके लिए गुरु रामदास जी कहते हैं, हरस्यूं प्रीत अंतर मन बेदिया। हरि के प्रीत का बाण से मैंने अपने आप के अंतर मेरा बिद गया है, हरि बिन रहा ही न जाए, रहन न जाए। अब हरि के बिना मुझे बिल्कुल सुहाता नहीं कुछ, हरि के बिना रहा नहीं जाता है। ज्यों मछली बिन नीरे बिन से, त्यों नामे बिन मर जाई। जैसे मछली जल के बिना रह नहीं सकती, तड़प तड़प करके मर जाती है। गुरु रामदास जी कहते हैं कि ऐसे ही लग रहा है कि नाम जल के बिना मेरा भी प्राण का अंत हो जाएगा। मेरे पर प्रभु कृपा कर देवह हरि नाई। हे गोविंद, और मुझ पर कृपा करो और मुझे कृपा का जल दो, नाम का जल दो कि मेरा प्राण बच सके। कहते हैं, दह दिश देखी भयो चित चक्रित। दसों दिशाओं में मैं देखता हूं और मेरा चित्त चकित हो जाता है, भ्रमित हो जाता है। कहाँ खोजे परमात्मा को, कहाँ खोजे अपने प्रेमी को, कहाँ खोजे गोविंद को। इसलिए रज्जब साहब बहुत प्यारे अंदाज में कह रहे हैं, सुनो, दहदिश देख भयो चित चक्रित, कौन दशा दर्शावे रे।
किसको अपनी दशा बताऊं, किसको अपनी व्यथा बताऊं, कौन मेरी व्यथा को समझेगा, कौन मुझे मेरे गोविंद से मिला देगा। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, बिरह जलंती मैं फिराऊं, मो बिरहिन को दुख, छाह न बैठो डरपति, मत जली उठे रुख। बड़ा बड़ी प्यारी उपमा दे रहे हैं। कहते कि मैं विरह की आग में जल रही हूँ और मैं किसी वृक्ष के नीचे नहीं बैठ रही, क्योंकि कहीं मेरे विरह की आग से वृक्ष ही न जल जाए। बड़ी प्यारी उपमा है, बड़ा प्यारा कहने का अंदाज भी है। कहते हैं रज्जब साहब, ऐसा सोच पड़ा मन माही, समझ समझ धू धावे रे। अब भीतर उसे याद कर करके, उस गोविंद को याद कर कर करके भीतर आह सी पैदा हो जाती है। आह लेकर के जैसे एक आह का तूफान, एक विरह का तूफान पैदा हो जा रहा है। मलिक मोहम्मद जायसी बड़े प्यारे कवि हैं, सूफी हैं, बड़े अच्छे शायर हैं। पद्मावत इनका बड़ा अनूठा ग्रंथ है। उसमें जब नागमती नायिका है पद्मावत की, तो कहते हैं, उसका विरह वर्णन करते हुए कहते हैं, यह तन जारों छार कर कहों कि पवन उड़ाऊं, मकुत ही मार्ग उड़ पड़े कंत धरे जा पाऊं। ऐसा लगता है कि इस शरीर को जला दें, राख बना दें उस, और कहूं कि अय हवाओं इस राख को उड़ाओ और उस मार्ग पर डाल दो जिधर से होकर के मेरा प्रीतम कभी गुजरेगा। कहते हैं रज्जब साहब, विरह बाण घटी अंतर लागा। और ये बाण जो विरह का है, परमात्मा के विरह की आग, ये बिल्कुल भीतर तक बेद सा गया है। विरह बाण घटी अंतर लागा, घायल ज्यों घुमावे रे। जैसे घायल व्यक्ति मूर्छित हो जाता है, ऐसे ही विरह की इस आग में झुलसकर, विरह के इस बाण से घायल होकर मैं जैसे मूर्छित सा होता जा रहा हूँ, मदहोश होता चला जा रहा हूँ। कहते हैं रज्जब साहब, बिन अगिन तन पिंजर छीना। अब ऐसा लगता है प्राण की आ, प्राण तत्व है ही नहीं, प्राणाग्नि बिल्कुल नष्ट हो गई है और बिल्कुल क्षीण हो गया है शरीर। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, जो जन बिरही नाम के झीना पिंजर तास, नैन न आवे नींदड़ी अंग न जामय मांस। कहते हैं रज्जब साहब, पियकू कौन सुनाओ रे, ये मेरी दशा, ये मेरे विरह की पीड़ा को मेरे प्रीतम को कौन जाकर के बताएगा। जन रज्जब जगदीश मिले बिन पल पल वज्र बिहावे रे। गोविंद जब तक नहीं मिलता तब तक हर पल ऐसा लगता है कि जैसे वज्र बाण बेध गया हो मुझको, जैसे वज्र बेधा हुआ हो, और ऐसी पीड़ा से, विरह की ऐसी पीड़ा से जैसे घायल हो गया हूँ, और उस घायल दशा का वर्णन करना जैसे असंभव हो रहा है रज्जब साहब को। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, विरह अगिन तन मन जला लागी रहा तत जीव। विरह की आग में जैसे जल गया हो, लेकिन फिर भी लौ लगी हो परमात्मा से।
कै वा जाने बिरहिनी कै जिन भेटा पियू। या तो इस बात को, भक्त की इस दशा को या तो कोई विरही ही जान सकता है, या जिसको गोविंद मिला हो बस वो केवल जान सकता है इस दशा को। बड़ा प्यारा विरह का ये पद है। सच कहो तो किसी सतगुरु से मिलकर गोविंद को जानना और उसके सदा विरह में जीना, सदा विरह में जीना, यही सहज योग है। हरि ओम तत्सत।
Knowledge.